पीएम के क्या हो सकते हैं दस संदेश। मंगलवार को पीएम नरेंद्र मोदी ऐतिहासिक लाल किले से स्वतंत्रता दिवस के मौके पर जब भाषण देंगे तो यह उनका दसवां भाषण होगा। भाषण में वह किन दस बातों को जगह दे सकते हैं, आइए जानते हैं। आयुष्मान योजना का दूसरा फेज लागू करेंगे। पीएम मोदी लाल किले से आयुष्मान योजना के दूसरे फेज की शुरुआत कर सकते हैं। इसके दायरे में शहरी और लोअर मिडिल क्लास लोग आ सकते हैं। हेल्थ इंश्योरेंस हाल के समय में एक बड़ी जरूरत के रूप में उभरा है। पीएम संदेश दे सकते हैं कि उनकी प्राथमिकता में ये तबका भी है। सूत्रों के अनुसार इसके लिए होमवर्क किया गया है। नई घोषणाओं का ट्रेंड शुरू कर सकते हैं। 2014 में सत्ता आने के बाद पहले दो भाषणों को छोड़ दे तो लाल किले से नई योजना शुरू करने का चलन कम हुआ है। पीएम अधिकतम एक या दो नई घोषणाएँ करते रहे हैं। इस बार किले से नई घोषणाओं की झड़ी लगने की उम्मीद कम ही है। 2014 से पहले लाल किले से पीएम का भाषण नई योजनाओं के लिए भी जाना जाता। G20 को लेकर कर सकते हैं बातः 15 अगस्त को लाल किले से पीएम देश को संबोधित करेंगे तो दिल्ली में होने वाला G20 शिखर सम्मेलन महज तीन हफ्ते दूर रहेगा। भारत में आयोजित होने वाला यह अब तक का सबसे बड़ा कूटनीतिक सम्मेलन है, जिसमें विश्व के सभी ताकतवर देशों के प्रमुख आएंगे। पीएम मोदी लाल किले से इसकी महत्ता और विश्व कूटनीति में भारत के बढ़ते रसूख के बारे में बात कर सकते हैं। कामकाज का पेश कर सकते हैं लेखा जोखा। पीएम मोदी का न सिर्फ दसवां भाषण होगा बल्कि लाल किले से दूसरे टर्म का अंतिम भाषण भी होगा। ऐसे में वह दोनों टर्म के कामकाज का लेखा जोखा भी पेश कर सकते हैं। दो शून्य एक में भी जब लाल किले से उन्होंने भाषण दिया था तब उनका पूरा फोकस पहले टर्म के कामकाज के बारे में बताना था। सभी मंत्रालयों को उनमें आए तीन बड़े बदलाव को पीएमओ को देने को कहा गया है। इसमें से पीएम मोदी कुछ अहम बातों को सामने रखेंगे। पाकिस्तान और चीन पर होगी बात। पीएम ने सार्वजनिक मंच से पाकिस्तान को पूरी तरह नजरअंदाज करने की उनार नीति अपनाई है। ऐसे में पाकिस्तान का जिक्र शायद ही पीएम मोदी करें। साथ ही G20 सम्मेलन को देखते हुए चीन पर भी परहेज कर सकते हैं, मगर अपरोक्ष रूप से भारत अपनी मजबूत विदेश नीति की बात करते हुए चीन की विस्तारवादी नीति पर बोल सकता है। विवादित मुद्दे, इस भी नजर रहेगी कि पीएम लाल किले से विवादित मुद्दे को उठाते हैं या नहीं। अभी पिछले कुछ दिनों से यूनिफॉर्म सिविल कोड का मुद्दा उठा है। खुद पीएम ने एक सार्वजनिक सभा से रहेगी कि लाल किले से वो इस मसले का जिक्र करते हैं कि नहीं। पिछली बार पीएम ने जनसंख्या नियंत्रण का मुद्दा उठाया था, इसका जिक्र किया था। ऐसे में नजर आम चुनाव की बात। अगले आठ महीने में आम चुनाव होने हैं। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर मोदी के भाषण के राजनीतिक निहितार्थ भी निकाले जाएंगे। ऐसे में वह विपक्षी गठबंधन सहित आम चुनाव के बारे में अपरोक्ष रूप से जिक्र कर सकते हैं। वह कई बार अपनी बात अलग अंदाज में कह देते हैं। पिछले दिनों उन्होंने प्रगति मैदान में भारत मंडपम के उद्घाटन के मौके पर उन्होंने अपने तीसरे टर्म की प्राथमिकता गिना दी थी। देखना होगा कि क्या वह यहाँ से भी कुछ ऐसा संदेश देंगे। सामाजिक संदेश पीएम ने लाल किले के प्राचीर से अक्सर बड़े सामाजिक संदेशों को छुआ है। महिलाओं, दलितों से जड़े नुहे को वो इस मंच से उठाते रहे हैं। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ और स्वच्छ।
भारत जैसे अभियान का ऐलान उन्होंने लाल किले की प्राचीर से किया था। वह सामाजिक मुद्दे पर बात करते रहे हैं। इस बार नजर रहेगी कि वो इस मंच से कौन सा सामाजिक संदेश देते हैं। आलोचनाओं का जवाब, पिछले कुछ दिनों से विपक्ष उन पर मणिपुर मसले को लेकर सवाल उठा रहा है। साथ ही बेरोजगारी, अदारण मसला भी उठाया। पीएम मोदी आरोपों का जवाब देने के लिए लाल किले की प्राचीर का इस्तेमाल कर सकते हैं और देश की जनता के सामने अपनी बात रख सकते हैं। साथ ही वो संसद में हुए हंगामे के बारे में भी बात कर सकते हैं। विरासत पर बात, प्रधानमंत्री विरासत संरक्षण और उन्हें पुनर्जीवित करने की बात करते रहे हैं। आज़ादी के पचहत्तरवें साल में अंग्रेजों और बाकी गुलामी के निशान को समाप्त करने की बात करते रहे हैं। पीएम इस बारे में लाल किले से विस्तार से बात कर सकते हैं। इस मसले पर वो अपरोक्ष रूप से कांग्रेस को घेरते रहे हैं कि किस तरह पहले सत्तर सालों में भारतीय पहचान को देश के अंदर ही उचित जगह नहीं मिली।